नमस्कार, मैं हूं नेहा शर्मा। स्वागत है आपका kundli tv के Monthly Rashifal में, जिसमें हम आपको बताएंगे 2022 के फरवरी के राशिफल के बारे में। इसके लिए जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं नरेश कुमार जी। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार नेहा जी, नमस्कार kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। नेहा, फरवरी का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक तो बसंत पंचमी आ रही है, जब सारे जो है वो एक तरीके से जितने भी अशुभ कार्य, अशुभ चीज़ें होती हैं वो सारी उस दिन नहीं मानी जाती।
जी।
वो बड़ा शुभ दिन होता है।
जी।
पाँच फरवरी को ही आ रही है पंचमी। तो जिन लोगों को कोई भी कार्य करना है, कुछ भी शुभ कार्य करना है, वो पाँच फरवरी का दिन है जो आप कर सकते हैं। बस सिर्फ लगन निकलवा लीजिएगा, लगन आपको कौन सा सूटेबल बैठता है। पाँच फरवरी के दिन कुछ भी किया जा सकता है, वो एक बहुत शुभ दिन है फरवरी के महीने में।
जी।
फरवरी के महीने में काफ़ी ग्रह गोचर भी हो रहे हैं, कुछ ग्रह उदय होंगे, कुछ अस्त होंगे, राशि का परिवर्तन होगा। नेहा, ये जो कुंडली लगी है, पहली बात तो ये है कि ये मेष लगन की लगी है। हम लगन और राशि के हिसाब से इसको कैलकुलेट करेंगे।
जी, पर नरेश जी, बात करने से पहले मैं आपसे गोचर के बारे में पूर्णतः जानकारी चाहूंगी कि कौन-कौन से ग्रह इस मंथ में गोचर करेंगे और हमें क्या-क्या फल देंगे।
तेरह हाँ, तेरह फरवरी को नेहा सूर्य का राशि परिवर्तन होगा।
जी।
सूर्य जो है वो राशि परिवर्तन करके मकर राशि में इस समय चल रहे हैं और ये कुंभ राशि में चले जाएंगे। उसके बाद शनि जो है वो अस्त स्थिति में चल रहे हैं। बाईस फरवरी को शनि भी जो है वो उदय हो जाएंगे।
जी।
इसके बाद चौबीस फरवरी को गुरु जो है, गुरु क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह है, कुंडली के दस भावों के ऊपर असर पड़ता है इनका, तो वो अस्त हो जाएंगे चौबीस फरवरी को।
जी।
शुक्र की पोजीशन चेंज हो रही है, छब्बीस फरवरी को शुक्र चेंज हो जाएंगे। हालांकि यह मंथ के लास्ट वीक में हो रहा है सारा कुछ, तो इसलिए बहुत ज़्यादा असर इस महीने के राशिफल पर नहीं आएगा। लेकिन चूँकि शनि जो है वो उदय होंगे, अस्त होंगे गुरु, तो चीज़ें सारी कंसिडर करके चलेंगे। आ, बाकी सारे ग्रह तो सेम रहेंगे। राहु केतु का कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है।
जी।
सूर्य का राशि परिवर्तन होगा। मंगल एग्जल्टेड हो जाएंगे, मंगल अपनी उच्च राशि में आ जाएंगे करीब सत्ताईस छब्बीस सत्ताईस छब्बीस सत्ताईस फरवरी को ही आ रहे हैं ये भी। तो ये सारे ग्रह मंगल, गुरु, शनि, सूर्य, ये चारों बड़े ग्रह जो हैं वो राशि परिवर्तन कर रहे हैं। बुध अस्त चल रहे थे, बुध उदय हुए हैं तीस जनवरी को ही, तो बुध की पोजीशन में कोई जो है वो बदलाव नहीं होगा।
जी।
चंद्रमा हर ढाई दिन बाद राशि बदलते हैं, वो हम कंसिडर करेंगे राशिफल में। और राहु केतु का राशि परिवर्तन अभी नहीं हो रहा है, तो ये मोटे तौर पर जो गोचर है वो रहेगा फरवरी महीने के दौरान। इस सारे गोचर का, ग्रहों के अस्त होने का, उदय होने का, इसके ऊपर राशिफल के ऊपर फरवरी महीने के असर पड़ेगा।
बात करते हैं अगली राशि कर्क की, और कर्क राशि की इनकम के बारे में जानकारी देने के लिए नरेश जी हमारे साथ। तो नरेश जी, इनकम कैसी रहेगी कर्क राशि के जातकों की?
नेहा, यदि हम कर्म स्थान की बात करें तो यहाँ का स्वामी मंगल बनते हैं, वो बैठ गए जाकर छठे भाव में। आ, कहने वाले कह सकते हैं कि ये लगन से छठा है, लेकिन हम इसको यदि पॉजिटिवली देखते हैं तो ये कर्म का भाग्य है।
तो जब आ, कर्म का स्वामी अपने भाग्य स्थान में चला जाता है तो नौवें घर जब मंगल आवे, नौ घरों का मंगल पावे। तो मंगल एक तरीके से उस स्थिति में है जहाँ पर वो खुद कर्म के स्थान के लिए अच्छे हो गए हैं। लगन के लिए भले ही खराब हों, लेकिन कर्म के लिए अच्छे हैं। वैसे लगन के लिए भी खराब नहीं होते क्योंकि कर्क राशि जो है वो चंद्रमा की राशि है और मंगल जो है वो चंद्रमा के मित्र हैं, इसलिए मंगल अहित नहीं करते कभी भी उनका।
जी।
तो यहाँ पर स्थिति कर्म के लिहाज से अच्छी है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यदि हम आय की बात करते हैं तो आय के स्थान के स्वामी जरूर यहाँ पर छठे में गए हैं, वो एक तरीके से अच्छी स्थिति नहीं है, लेकिन इसके बावजूद चूँकि कर्म अच्छा है तो इनकम अपने आप जो है वो बेहतर होगी। तीसरी चीज़, धन भाव का स्वामी सूर्य केंद्र में है तो सूर्य का केंद्र में जाना अच्छा है। आय यहाँ से देखी जाती है, धन वहाँ से देखा जाता है। एक ही चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है नेहा यहाँ पर, यदि ये लोग स्पेकुलेशन करते हैं, शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं, निफ्टी में ट्रेड करते हैं, ऑप्शन फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, या फिर आप किसी ऐसी जगह पर इन्वेस्टमेंट करते हैं जहाँ पर आपको ईजी गेन्स होते हैं, वहाँ पर मत जाइएगा, आप फंस जाएंगे।
जी।
क्योंकि केतु यहाँ पर पंचम में पड़ रहे हैं, यहाँ पर पंचम ईजी गेन का भाव होता है। बारहवां भाव ये स्पेकुलेशन का भाव होता है, इसका स्वामी जाकर सूर्य के साथ शनि के साथ है तो पैसा आपका फंस जाएगा। किसी को पैसे देंगे तो भी फंस जाएंगे, यदि किसी जगह ऐसी जगह पर पैसा लगाएंगे तो भी फंस जाएंगे, किसी से पैसा लेंगे वो भी चढ़ जाएगा। तो आय के लिहाज से तो एक तरीके से स्थिति ठीक है, कर्म का मालिक ठीक स्थिति में है, बहुत ज़्यादा खराब नहीं है, लेकिन इसके बावजूद पैसे की मैनेजमेंट को लेकर आपको चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेगी। किसी ऐसी जगह पर पैसा मत फंसाइएगा जहां पर आपको लगे कि इजी पैसा डबल हो जाएगा या पैसे का रिटर्न ज़्यादा आ जाएगा, वहाँ पर आप फंसेंगे। नेहा, हमने देखा है कि पिछले कुछ दिनों में जिन्होंने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया था वो बुरी तरह से तबाह हो गए हैं। पचास पचास परसेंट लोगों की रकम उड़ गई है।
जी।
इवन जिन्होंने मार्जिन पे खेला था वो पूरी तरह ज़ीरो हो गए हैं। निफ्टी ने 1500 पॉइंट का फॉल दिखाया और वो बहुत ज़्यादा जो है निवेशक नुकसान में है। वो निवेशक नुकसान में है जिन्होंने ऑप्शन में ट्रेड किया था, जो मैं बात बता रहा हूँ, जो सट्टा खेल रहे थे वो फंसे हैं बहुत ज़्यादा।
जी।
जो कैश में थे वो तो खैर रिकवर कर ही जाएगा, आज नहीं तो कल रिकवर करेगा, लेकिन ऐसी चीज़ से आपको बचना है। आप लोग इमोशनल होते हैं। कर्क राशि का जो चंद्रमा है वो वो इमोशनल होता है। कर्क राशि का जो स्वामी चंद्रमा है इमोशनल होते हैं, फिर हौसला नहीं रखते, कभी इन्वेस्ट कर देते हैं तो दस रुपये का लॉस हो रहा है तो भागते हैं मार्केट से। तो ऐसी चीज़ नहीं करनी है, हौसले से काम लेना है। यदि आप निवेश करते भी हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए करिएगा, नहीं तो पैसा आपका फंस जाएगा।
तो नरेश जी, ये थी इनकी व्यवसाय की बात, यानी कि पैसा कैसा रहेगा इस समय इनके पास। आगे बात करते हैं हेल्थ की। हेल्थ के लिहाज से ये समय कैसा रहेगा कर्क राशि के जातकों के लिए?
नेहा, ये छठा भाव रोग ऋण शत्रु का भाव है, उसकी एक तरफ केतु दूसरी तरफ शनि, ये भाव पाप कर्तरी में है।
जी।
तो जब रोग ऋण शत्रु वाला भाव जो है वो खराब स्थिति में है, इस भाव का स्वामी जाकर अष्टम में बैठ गया है, कहीं से भी कोई राहत की बात नहीं नजर आ रही है, तो ये स्थिति अच्छी नहीं है हेल्थ के लिए। क्योंकि एक चीज़ तो अच्छी होनी चाहिए ना, इस भाव का स्वामी अष्टम में वो भी वीक चला गया, ये भाव खुद वीक हो गया।
जी।
भाव भावेश कारक की जो थ्योरी के मुताबिक तीनों चीज़ें खराब हो गई। तो आ, ये स्थिति अच्छी नहीं है हेल्थ के लिहाज से। खाना पीना ध्यान ध्यान दीजिए। यदि डॉक्टर कुछ कह रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसको सीरियसली लीजिएगा। यहाँ पर समस्या बढ़ सकती है आपके लिए। आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है उसको लापरवाही से मत लीजिएगा, क्योंकि स्थिति आपके पक्ष में नहीं है हेल्थ के लिहाज से। ये सारा पार्ट जो होता है नेहा, ये वाला, ये बॉडी का लोअर पोर्शन होता है, खासतौर पर वहीं पर समस्या आएगी और वहीं से बढ़ जाएगी। आपको पता भी नहीं लगेगा कि आप जिस चीज़ को ईजिली ले रहे थे, जिस चीज़ को टेकन फॉर ग्रांटेड ले रहे थे, वो चीज़ जाकर लंबी अवधि वाली बन जाएगी और आपको पूरी उम्र उसके लिए दवाई खानी पड़ सकती है। उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए अपने खान पीन का ध्यान रखिए, डाइट को कंट्रोल में रखिए, बाहर का खाना अवॉइड कीजिए। कम से कम इस महीना तो आपको अवॉइड करना ही चाहिए। बाद में जब शनि चेंज हो जाएंगे, आगे चले जाएंगे, तो उसके बाद वाली स्थिति अलग बात है। लेकिन और उसके बाद आपका मार्च में यहाँ केतु भी चेंज हो जाएंगे, और जो ट्रू केतु है वो चेंज हो जाएंगे, तब स्थिति ठीक हो जाएगी।
जी।
लेकिन फरवरी का महीना जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है हेल्थ के लिहाज से, दुर्घटना के लिहाज से। ड्राइविंग स्लो करिए, यदि आप मशीन पर काम करते हैं तो केयरफुली काम करिएगा। आपको ऐसा हो सकता है कि फिजिकली चैलेंजेस फेस करने पड़े।
जी, तो अगर बात करें इनके आगे रिश्तों की, वो कैसे रहेंगे?
नेहा, सप्तम से शादी देखी जाती है, सप्तम का मालिक सप्तम में ही है, ये घर मजबूत हो गया है। शनि जिस भाव में होते हैं वो मजबूत हो जाता है। हालांकि सूर्य साथ में है, सूर्य तेरह फरवरी को आगे आ जाएंगे, फिर वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर सप्तम एक तरीके से शनि की उपस्थिति के कारण मजबूत इसलिए है क्योंकि शनि यहाँ पर फुल डायरेक्शन स्ट्रेंथ में होते हैं। तो सप्तम को लेकर तो कोई दिक्कत मुझे आती नज़र नहीं आ रही है, कोई बहुत ज़्यादा समस्या नहीं आएगी। ऐसा हो सकता है कि क्योंकि चंद्रमा है, पहले दो चार दिन आपका आपके साथी के साथ किसी चीज़ को लेकर मनमुटाव हो, कन्फ्लिक्ट लेकिन लंबा नहीं है।
जी।
सूर्य और शनि जब एक साथ होते हैं तो कहीं पर भी हो उस भाव को प्रभावित कर जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद कन्फ्लिक्ट लंबा नहीं है, स्थिति ठीक हो जाएगी, चीज़ें नियंत्रण में रहेंगी। हाँ, सिंगल्स के लिए स्थिति जरूर गड़बड़ नजर आ रही है, क्योंकि नया महीना भी पंद्रह, ये जो चौदह फरवरी है वो वैलेंटाइन डे आता है।
जी।
हालांकि हमारा त्यौहार नहीं है, लेकिन फिर भी युवा एक्सप्रेस करते हैं एक दूसरे को। तो यहाँ पर केतु का उपस्थित होना, पंचम के मालिक का जाकर छठे में बैठ जाना और पाप कर्तरी में आ जाना, ये अच्छा नहीं है। यदि सिंह कर्क राशि के जातक किसी को एक्सप्रेस कर रहे हैं तो सामने वाले से जवाब नहीं में आ सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्योंकि नेहा बहुत सारे लोग होते हैं जब युवा अवस्था में होते हैं तो मन की भावनाएं कुछ इस तरह की होती हैं कि हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते, ना नहीं एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट करते किसी से।
जी।
यदि सामने वाला एक्सपेक्ट ना करता है तो हम हर्ट हो जाते हैं। तो चीज़ें हर्ट करने वाली हो सकती हैं इस राशि के लिए, खासतौर पर यदि हम देखते हैं तो आपको पूरा ध्यान रखना है। यदि आपकी आपके आ, मन में किसी के लिए फीलिंग्स हैं तो एक्सप्रेस करना बुरा नहीं है, लेकिन ये कर ये एक्सपेक्ट करना बुरा है कि सामने वाला ना ना नहीं बोलेगा। तो हो सकता है कि सामने वाले के मन में कुछ और चल रहा हो। तो यदि आप किसी के प्रति भावनाएं रखते हैं तो चौदह फरवरी के दिन ध्यान रखिएगा, हो सकता है कि आपको सामने वाले से कंसेंट ना मिले।
जी, तो अगर बात करें उपायों की नरेश जी, तो कर्क राशि के जातक इस समय कुछ उपाय हैं जो कर सकते हैं।
नेहा, सबसे अच्छा उपाय कर्क राशि के जातकों के लिए यही है कि चांदी पहने।
जी,
कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा है। चंद्रमा यहाँ पर राशि का स्वामी होता है। चंद्रमा ही मन का कारक है। ये लोग नुकसान ही मन के पीछे उठाते हैं। कर्क राशि के जातक जो होते हैं, पूरी ज़िंदगी इनका इसी चीज़ में नुकसान होता है क्योंकि ये जल्दी रिएक्ट करते हैं, ओवर रिएक्ट करते हैं और कई एक बार ऐसी स्थिति में रिएक्ट करते हैं जहाँ पर रिएक्ट करने की ज़रूरत ही नहीं होती। तो उस चक्कर में फाइनेंशियली भी नुकसान होता है, मेंटल पीस भी जाती है। तो चांदी पहनने से क्या होता है नेहा, मन आपका मजबूत होता है। चांदी साइंटिफिकली बंदे को ठंडा करती है। व्यक्ति जो है वो यदि रिएक्ट करना भी चाहे तो ऐसा हो जाता है कई बार कि चांदी के प्रभाव से चंद्रमा जब आपका मन मजबूत होता है, वैसे तो आप धीरे धीरे अनुभव से सारा कुछ सीखते हैं, लेकिन जब आप चांदी पहनते हैं तो आपके लिए चीज़ें ठीक होती हैं, आपका मन मजबूत होता है। चंद्रमा जब आपका मजबूत होता है, चीज़ें ठीक होती हैं, तो फिर आप रिएक्ट नहीं करते और आपका नुकसान होने से बच जाता है।
तो ये थी कर्क राशि के जातकों के लिए उपायों की बात। अगले एपिसोड में बात करेंगे नेक्स्ट राशि सिंह की। जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।
नमस्कार।